माँ की ममता, maa bete ki kahani. प्यार मोहब्बत क्या है मैं ये तो नहीं जानता, लेकिन हाँ, माँ की ममता और प्यार, माँ का प्यार क्या होता है ये भली भांति जानता हूँ और आप भी जानते होंगे। माँ ममता की मूरत होती है। ममता का अर्थ तो हम सब जानते ही हैं कि एक माँ का अपने बच्चों के प्रति स्नेह, और माँ कैसी भी हो लेकिन माँ माँ होती है। दोस्तों, बहुत सारे लोग माँ का मतलब नहीं समझ पाते और अपनी माँ को न जाने क्या क्या भला बुरा बना देते हैं। यह एक कहानी भी एक ऐसी ही माँ की ममता पर आधारित है। कहानी जंगल की एक हिरण और उसके बच्चे की है। माँ जानवर की हो या इंसान की, क्या फर्क पड़ता है दोस्तों। माँ की ममता का कोई मोड़ नहीं होता है, यानी माँ की ममता का कोई मोल नहीं होता दोस्तों। माँ का प्यार कभी साबित नहीं किया जा सकता है, वह खुद ब खुद निखर जाता है। माँ की ममता अनमोल होती है। माँ बच्चे की मुस्कान होती है। रोता हुआ बच्चा माँ को देखकर एकदम चुप हो जाता है। खुद दुखी रहती है लेकिन बच्चे पर आंच नहीं आने देती। घर में माँ के होने से पूरा घर माँ की ममता से भरा होता है। छोटे बच्चे के रोने पर पूरा घर घबरा जाता है, आपने देखा होगा दोस्तों। लेकिन माँ की गोद में आते ही उसका रोना पूरी तरह हंसने में बदल जाता है। बच्चे का केवल माँ ही एक विश्वास होती है। बच्चा जब रात को रोता है तो माँ उसे लोरी सुनाकर सुला देती है और बच्चों की आंखों आंखों के सामने से एक पल भी दूर नहीं रह जा पाती। माँ तो माँ होती है दोस्तों यार।
बच्चों को हमेशा अपने आंचल में छिपाकर रखती है, खुद से ज़्यादा ख्याल रखती है। एक दिन की बात है, एक माँ का बच्चा छोटा था, बहुत नटखट था। उसकी हरकतें देखकर सभी हंसते हंसने लगते थे। बच्चा बहुत प्यारा था। उसने अभी अभी चलना सीखा था। चलने के साथ ही थोड़ा थोड़ा बोलना भी सीख गया था। आस पड़ोस वाले सभी बच्चे को बहुत प्यार करते थे, लेकिन माँ के बराबर कोई नहीं होता। ये तो आप जानते ही हैं, क्योंकि माँ तो माँ होती है। एक दिन घर के बाहर कुछ बच्चों के साथ खेल रहा था। आस पड़ोस के सभी लड़के वहां खड़े खड़े देख रहे थे। उसकी हरकतों ने सबके दिल को छू लिया था। खेलते खेलते अचानक पत्थर से ठोकर लगने से नीचे गिर गया और जोर से रोने लगा। पास खड़े सभी ने उसे हंसाने की बहुत कोशिश की, लेकिन बच्चा रोना बंद नहीं हुआ उसका और नाम ही नहीं ले रहा था। एक एक करके सभी ने प्रयास कर लिया। कोई अपने गोद में लेकर खिलाता तो कोई गुदगुदी करके हंसाता, लेकिन वह तो और ज्यादा रोने लगा। बताओ, इतने में मां आ गई और मां ने गोद में लिया और कहा, किसने रुलाया मेरे लाल को? इस पत्थर इस पत्थर की इतनी हिम्मत, मेरे बच्चे को रुलाया। मां ने बोला। और मां की ये बात सुनकर बच्चे ने कहा, नहीं मां, पत्थर भी रोने लगेगा। बताओ, बच्चे की यह बात सुनकर हंसने लगी। बच्चा भी हंसने लगा और पास खड़े सभी लड़के भी जोर से हंसने लगे।
माँ से बढ़कर त्याग और समर्पण की मूरत भला और कौन हो सकता है दोस्तों। क्योंकि माँ तो माँ होती है, क्योंकि इसकी माँ का माँ के प्यार का कोई पारोवार नहीं है। कहने का मतलब ये है, माँ से बढ़कर त्याग और समर्पण की मूरत भला और कौन हो सकता है। हम कितनी भी गलतियां क्यों न कर लें, माँ हमेशा बच्चों के हित में ही सोचती है, वो कभी गलत नहीं हो सकती, ये मुझे पता है। जब भी बेटे पर कोई भी मुसीबत आ जाती है तो वह अपने ऊपर ले लेती है। ये तो आपको पता होगा दोस्तों, क्योंकि जब पापा मारते हैं तो माँ ही बचाती है। हर माँ बाप की यह हर माँ बाप की यही इच्छा होती है कि उसकी संतान उनकी बुढ़ापे की लाठी बने। लेकिन इस विश्व की इस विश्व की लहर में हम सभी ने अपने अधिकारों को, कर्तव्यों को भूलते जा रहे हैं। अगर हमारे माँ बाप हमें पाल सकते हैं तो हम लोग उन्हें बुढ़ापे में क्यों बेसहारा छोड़ देते हैं। यही तो माँ बाप की इच्छा होती है कि मेरा बच्चा बड़ा होकर हमारा सहारा बनेगा। लेकिन आजकल तो अपने बूढ़े माँ बाप को पाला नहीं जाता, बल्कि उन्हें अनाथ आश्रम या फिर दर दर की ठोकरें खाने के लिए छोड़ देते हैं। ऐसे ऐसे राक्षस लोग हैं दुनिया के। दोस्तों, मैं आशा करता हूं कि आप सब सभी को हमारे द्वारा ये कहानी आपको पसंद आई होगी। मेरा इस कहानी को लिखने का मकसद यह नहीं है कि आप लोगों को ठेस पहुंचे, बल्कि मेरा उद्देश्य हर उस नागरिक को जगाना है जो अपने माँ बाप से दुर्व्यवहार करते हैं। अरे वो अरे वो है तभी तो हम इस दुनिया में हैं।
हमें तो उनका शुक्रिया अदा करना चाहिए, ना कि उनका तिरस्कार। अगर आप भी मेरी तरह अपने माँ बाप से प्यार करते हैं तो इस कहानी को लाइक करके, यानी कि इस वीडियो को लाइक करके अपने सारे दोस्तों को शेयर करें, उन सभी प्लेटफॉर्म पर शेयर करें जिनका आप उपयोग करते हैं, और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें ताकि आने वाली दूसरी नई कहानी का अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके। I hope आपको आज की ये कहानी अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर देना यार, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना। मिलते हैं ऐसी ही नई वीडियो में, जब तक के लिए bye bye, see you again. Thank you दोस्तों।